तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो कि इसमें क्या कहते हैं। चलो इसको सॉल्व करते हैं और <clears throat> क्वेश्चन को बेहतर तरीके से समझना। Small body start falling on to the sun from a distance equal to radius of the earth. देखो ये जो है काला जो है वो सन बनाया हूँ, तो ये जो सन है, सन से एक इतना ये वाली जो डिस्टेंस है, यहाँ से एक स्टार्ट बॉडी इनिशियल वेलोसिटी यू से मूव करनी, यू से मतलब, आ, रिलीज हुई है, इनिशियल वेलोसिटी जीरो लेना है, तो ऑब्वियसली ये इलिप्टिकल पाथ में चल रही है और यहाँ से, आ, ये वाला जो डिस्टेंस है वो रेडियस ऑफ द सन, जो सन है उसकी रेडियस अगर स्मॉल आर कंसीडर करोगे तो small R plus capital R ये पूरा डिस्टेंस लगभग इक्वल होगा, क्योंकि मैं यहाँ पे जो सन है उसका रेडियस स्मॉल आर मैं कंसीडरेशन में ले लिया हूँ। कोई दिक्कत परेशानी मुसीबत वाली बात तो नहीं होगी। तो ये जो सन है उसका मैं स्मॉल आर डिस्टेंस ले लिया हूँ और ये जो डिस्टेंस है वो इन सभी के कंपेयर, ये डिस्टेंस एक्स से मान लेता हूँ मैं, तो ऐसे कुछ फॉल करेगा तो ये जो एक्स है is very very x is very very less than small R plus capital R, तो just neglect x approach to zero, just neglect to this, because ये जो है रेडियस ऑफ अर्थ काफ़ी दूर है, तो ये जो चीज़ है इस डिस्टेंस को मैं नेग्लेक्ट कर देता हूँ और यहाँ पे ये फॉल कर जाएगा। ये initial velocity equal to zero, heliocentric theory मतलब सन से हमको देखना है। Making Kepler law find how long body will fall, तो कितने टाइम तक बॉडी फॉल करेगी इस चीज़ को हमें निकालना है प्यारे बच्चों, ठीक है। तो ये देखना कि इस चीज़ को निकालने के लिए अब मैं किसके टर्म में निकालूं, टर्म कौन सा यूज करूं। तो मेरे भाई small body fall on the sun from a distance equal to radii orbit of the orbit जो है वो आर के बराबर है, मतलब small R plus capital R की वैल्यू है वो orbit of earth, orbit of earth के इक्वल है मेरे बेटे। तो ऑर्बिट ऑफ अर्थ मतलब orbit of earth, radius of earth जो भी मान लो ये। तो ऑर्बिट ऑफ अर्थ का क्या मतलब होता है? ऑर्बिट ऑफ अर्थ का मतलब होता है अगर एक, एक बॉडी है, एक प्लेनेट है, वो यहाँ से मूव कर रही है तो ये ऑर्बिट ऑफ अर्थ, ये वाला डिस्टेंस जो है ये अर्थ है। जब अर्थ सर्कुलर पाथ में एक प्लेनेट है वो सर्कुलर पाथ में मूव कर रहा तो ये जो रेडियस है वो आर ही है और this is orbit of earth, orbit of earth ये ऑर्बिट ऑफ अर्थ के इक्वल है, ठीक है, कोई दिक्कत वाली परेशानी वाली बात नहीं। तो सबसे पहले अगर इसका टाइम पीरियड टी है अर्थ के केस में, तो इस टाइम पीरियड टी को मैं लिख सकता हूँ, आई होप कि सबको रट लिया, फोर पाई का square is equal to G M, और यहाँ से प्यारे बच्चों ऑर्बिट ऑफ अर्थ मतलब रेडियस ऑफ आर की power Q, that is equation number first. तो ये अब अगेन जब ये फॉल करना स्टार्ट हुआ, तो जब फॉल करना स्टार्ट हुआ तो ये पाथ इलिप्टिकल है भाई, तो इलिप्टिकल पाथ में अगर तुम देखोगे इलिप्टिकल पाथ, तो इस इलिप्टिकल पाथ में अगर देखोगे तो टाइम पीरियड ऑफ, अ, सैटेलाइट जो देखोगे इलिप्टिकल पाथ में इज इक्वल टू, तो फोर पाई का square is equal to G M और ये small R plus capital R by two का क्यू। तो आई होप कि ये वाला डिस्टेंस आपको पता होगा, इलिप्टिकल पाथ में जो टाइम पीरियड है ये, ये स्मॉल आर प्लस और ये एक्स, इसमें एक्स में एक ऐड कर दूं अलग से, एक मिनट, तो यहाँ से ये मेजर एक्सिस का सम, तो major axis is equal to X plus small R capital R divided by two is equal to power Q. I hope कि पढ़े होगे कि इस पूरे मेजर एक्सिस का पावर क्यू होता है, ठीक है। अब यहाँ से तुम देखोगे तो टाइम पीरियड ऑफ सैटेलाइट का जो स्क्वायर आ जाएगा वो four pi square is equal to G M, और यहाँ से एक्स प्लस एक्स प्लस, आ, आ, ये radius of earth orbit of earth के इक्वल है बाई टू की पावर क्यू, और एक्स बहुत छोटा है तो मैं उसको इग्नोर करता हूँ, तो यहाँ से one upon eight is equal to G N upon eight is equal to, देखो कितना बचता है, यहाँ से कलर बदल लेते हैं, यहाँ से एक हरियाली कलर ले लेते हैं जिसमें थोड़ा सा इंटरेस्ट भी बना रहेगा। तो one upon eight is equal to four pi square is equal to G M, और एक्स जीरो है तो आर ई की पावर क्यू, और ये पूरा फैक्टर क्योंकि X is very very less than X की वैल्यू जो है very very less than radius of earth है, मैंने तो इग्नोर कर दिया। तो यहाँ से वन अपॉन एट और ये जो फैक्टर है पूरा पूरा टाइम पीरियड ऑफ अर्थ के स्क्वायर के इक्वल है और ये टाइम पीरियड सैटेलाइट का। तो कुल मिला के अगर तुम देखोगे यहाँ से, कुल मिला के अगर तुम देखोगे तो टाइम पीरियड ऑफ सैटेलाइट का जो स्क्वायर आ जाएगा वो टाइम पीरियड ऑफ अर्थ के स्क्वायर के अपान एट के इक्वल हो गया, इक्वेशन नंबर टू। इसको ऐसे दें। अब कितने टाइम में फॉल करेगा, देखो टाइम ऑफ फॉल, अगर यहाँ से ये चलेगा, अच्छे से देखना, यहाँ से ये चलेगा, यहाँ से ये चलेगा, तो भाई यहाँ से चलेगा तो ये इसमें गिर जाएगा ऐसे, तो ये टाइम ऑफ फॉल हो गया, समझ में आया। तो ये टाइम ऑफ फॉल अपने आप यहाँ से चलेगा, इसमें गिर गया, तो ये टाइम ऑफ फॉल हो गया। तो ये टाइम ऑफ फॉल लगभग लगभग इलिप्टिकल ही है। तो टाइम ऑफ फॉल यहाँ से इस टाइम को मैं टी से डिनोट करता हूँ, तो मैं टाइम ऑफ फॉल ले लेता हूँ, टाइम ऑफ टाइम ऑफ फॉल, तो टाइम ऑफ फॉल की जो वैल्यू है small t is equal to time of satellite in elliptical orbit by two, तो इसका स्क्वायर करोगे तो टाइम टी का square is equal to time of satellite का स्क्वायर डिवाइडेड बाई फोर, तो टाइम टी का स्क्वायर। तो अब एक काम करते हैं, यहाँ से ये वाला जो टर्म आ गया time t square one by four और टाइम ऑफ सेटेलाइट के स्क्वायर की वैल्यू ऊपर से वैल्यू ला के मैं रख दूँ तो वन बाई फोर और ये time of earth upon eight का स्क्वायर, ये टाइम ऑफ सेटेलाइट का स्क्वायर की वैल्यू है, तो वन अपान ये आठ चौक बत्तीस थर्टी टू और टाइम ऑफ अर्थ का स्क्वायर, तो टाइम ऑफ अर्थ का स्क्वायर अगर देखोगे तो time period of earth that is the time period of square. ये इसका मतलब ये हुआ कि टाइम टी की टाइम ऑफ फॉल हो one upon thirty two under root और टाइम ऑफ अर्थ, तो फाइनली इसको काट कुट लो तो one upon eight multiplied by four under root और टाइम ऑफ अर्थ, तो इसका मतलब ये हुआ कि टाइम टी की जो वैल्यू आ जाएगी तो one upon two, one upon two मतलब क्या आ जाएगा फोर रूट टू और मल्टीप्लाई करें टाइम ऑफ अर्थ, तो this is the final solution. इतना टाइम लग जाएगा उसको। टाइम ऑफ अर्थ के केस में 365 डेज ऑर्बिट ऑफ अर्थ के बराबर होता है, जो अर्थ का टाइम चक्कर है सन के अराउंड जो है, अगर सन, सन के अराउंड जो है orbit equal to radius of orbit equal to earth, तो सन के अराउंड जो चक्कर लगाता है उसका 365 डेज है, तो टाइम, टाइम ऑफ सेटेलाइट जो आ जाएगा वो 365 days is equal to four root two की वैल्यू के इक्वल आ जाएगा। तो फाइनली जब इसको सॉल्व करोगे तो 65 डेज के इक्वल आ जाएगा, that is time of set, time of fall. तो ये बेसिकली क्या है, ये कुछ नहीं है, इतना टाइम लगा होगा टाइम ऑफ फॉल, ये वाली चीज़। तो टाइम ऑफ फॉल जो है वो टी और ये स्मॉल टी। तो आई होप कि बहुत मज़ा आएगा, आपको समझ में आ गया होगा। Thanks for watching this video.